Hello everyone, welcome back to our channel Riddhi Official Zone. This is Riddhi और आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए ऑल सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आई हूँ। आज एक ही वीडियो में मैं आपके सारे सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर दूंगी, जिससे कि आपको एग्जाम से पहले तैयारी करने के लिए काफ़ी टाइम भी मिल जाए और आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन भी कर लें। तो b.ed 2nd year के 2021 के जो एग्ज़ाम 1 सितंबर से होने वाले हैं, आप लोग ये क्वेश्चन या इससे रिलेटेड क्वेश्चन कर लेंगे तो इससे आपके काफ़ी हद तक एग्ज़ाम की प्रिपरेशन हो जाएगी। और दूसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता देती हूँ दोस्तों कि आप लोगों को यूनिट वाइज जो मैंने अपने चैनल पर डाल रखा है प्लेलिस्ट में, आप लोग या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक दे दूंगी। यूनिट वाइज पहले आप लोग टॉपिक को क्लियर कर लीजिएगा, उसके बाद ही ये क्वेश्चन को अच्छे से तैयारी कीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन तो थोड़े मोड़े आप लोगों के चेंज आ जाते हैं या फिर थोड़ा सा कुछ उसमें क्वेश्चन को ऊपर नीचे कर दिया जाता है, बट टॉपिक जो आपका रहेगा कि किस नाम से आपको क्या क्या पूछा जाता है वो आपके लिए एग्जाम में काफ़ी हद तक बेनिफिशियल करेगा। तो उसके लिए आप लोग पहले से unit wise topic all subject की वीडियो जरूर देखिएगा। और आज की इस वीडियो में आप लोगों के पांचों के पांचों सब्जेक्ट जितने भी हैं उसके सबके सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर दूंगी, जिसके जितने भी टॉपिक हैं। तो सबसे पहले आप लोगों का आता है creating an Inclusive school, यानी एक समावेशी स्कूल बनाने के ऊपर इनके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं। तो पहला जो आपका इंपॉर्टेंट है वो है what do you mean by inclusive education, explain its need and importance, यानी कि आपको समावेशी शिक्षा का अर्थ क्या होता है वो बताना है और उसके नीड और इम्पोर्टेंस बतानी है। ये आपके लॉन्ग क्वेश्चन में आता है। वीडियो के एंड तक मैं आपको बताती रहूँगी कि कौन सा टॉपिक आपके एग्जाम में लॉन्ग या शॉर्ट या वेरी शॉर्ट में आता है। ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन में आने वाला है और मैक्सिमम ऐसे क्वेश्चन आपके यूनिट 1 में पहला क्वेश्चन या तो आपको इसी से रिलेटेड दिखेगा कि इंक्लूसिव एजुकेशन आपको और उसकी नीड और इम्पोर्टेंस करनी है। दूसरा है difference between inclusive education, integrated और स्पेशल एजुकेशन। आप लोग इसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कह सकते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन नहीं है ये भी। और ये लॉन्ग क्वेश्चन में आप लोग के एग्जाम में आता है कि आप लोग को कभी इंक्लूसिव एजुकेशन या फिर इंटीग्रेटेड एजुकेशन का क्या पूछ लेता है, अंतर पूछ लेता है। तो आप लोग इस तीनों का अच्छे से कर लीजिएगा। थर्ड वन है आपका what do you understand by children with diverse need. ये भी आप लोगों का लॉन्ग क्वेश्चन में आने वाला प्रश्न है जो कि आप लोगों के शॉर्ट में आता है। चिल्ड्रन विद डाइवर्स नीड यानी कि विविध जरूरत वाले बच्चों द्वारा, तो इनमें आपके बहुत सारे जो अलग-अलग स्टूडेंट्स इंक्लूड हो जाते हैं वो सब आपके इसके अंदर डिस्क्राइब करना है। वो 16 नंबर के में आता है, यानी कि गिफ्टेड चिल्ड्रन, टैलेंटेड चिल्ड्रन, जो भी जितने भी आप लोग के topics children with diverse need के आते हैं वो सब आपको इसमें एक्सप्लेन करने हैं और उनका नाम मैं आगे बताऊंगी, क्वेश्चन में मैंने ऐड किया हुआ है, वो आपके शॉर्ट में भी डायरेक्ट पूछ लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर, फोर्थ है आपको समावेशी शिक्षा की परिभाषा लिखनी है और उसके लक्ष्य और उसकी विशेषता बतानी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी लॉन्ग में डायरेक्ट आता है आपका इंक्लूसिव में।
What is cooperative and collaborated learning, highlight its characteristics and limitation. ये भी आप लोगों का लॉन्ग क्वेश्चन में आने वाला क्वेश्चन है। आप लोग इसकी तैयारी अगर लॉन्ग में कर लेंगे और अगर शॉर्ट में डायरेक्ट आपको इंक्लूसिव एजुकेशन यानी समावेशी शिक्षा के आपकी उसकी आवश्यकता या महत्व पूछ लिया जाएगा तो भी आप लोग कर सकते हैं, बट ये आप लॉन्ग क्वेश्चन के अकॉर्डिंग करिएगा, जो कि इस बार आप लोगों का क्या आ रहा है 2021 में आप लोगों का लॉन्ग क्वेश्चन 12 नंबर के आएगा, उसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन कर लीजिएगा। नेक्स्ट आपका सिक्स्थ आता है, what is the role of inclusive school in modern time, what do you mean by an ideal inclusive school. ये भी आपका इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपका समावेशी शिक्षा में आपको बोला जाएगा स्कूल की भूमिका क्या है आधुनिक समय में और आपको उसका क्या तात्पर्य है ये आपको बताना है। और नेक्स्ट आपका आता है what is the role of a teacher in inclusive school. Short में आपको डायरेक्टली लिख कर दे देता है कि आपको रोल ऑफ अ टीचर बताना है, यानी कि समावेशी स्कूल में आपको शिक्षक की भूमिका यानी टीचर की आपको भूमिका बतानी होती है। ये आपके लॉन्ग और शॉर्ट, लॉन्ग और शॉर्ट दोनों में आ जाते हैं, इसलिए आप इन सारे क्वेश्चनों को अच्छे से करके जाइएगा। उसके बाद आता है what do you understand by guidance and counselling, explain the role of a headmaster in guidance and counselling. ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है लॉन्ग क्वेश्चन के लिए। Difference between gifted and talented children, ये आपके डाइवर्स नीड में आते हैं, जो कि अलग से आप लोग का इनका डिफरेंस भी बोल दिया जाता है कि आपको इसका अंतर बताना है, तो आप लोग इसको कर लीजिएगा। शॉर्ट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैं आपको यहाँ पे बता दे रही हूँ कि कौन कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है। पहला आता है सेरिब्रल पाल्सी, दूसरा ऑटिज्म, उसके बाद peer tutorial, remedial help, e learning, web based learning, hearing impaired, physical challenge. जो ये आपके हियरिंग और इम्पेयर्ड हो गए या फिर गिफ्टेड टैलेंटेड, ये तो आपके चिल्ड्रन विद डाइवर्स नीड के अंदर टॉपिक आएगा, उसमें पूरा आपको एक्सप्लेन करना होगा। अदरवाइज आपको सिंगल सिंगल टॉपिक भी पूछ लिया जाता है शॉर्ट क्वेश्चन में। और आपके शॉर्ट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही मैंने आपको बता दिया। ई बेस्ड लर्निंग, ये तीनों टॉपिक में से आपको एक एग्जाम में देखने को जरूर मिलेंगे दोस्तों। तो ये 10 क्वेश्चन थे आपके creating an Inclusive school के। आप लोगों ने अगर इन टॉपिक्स को अच्छे से कर लिया तो मोस्टली पेपर आप लोगों का क्लियर हो जाएगा, जो आपके चॉइस के अकॉर्डिंग आएगा। दूसरे सब्जेक्ट पे आ जाते हैं दोस्तों, जो कि आपका है gender school and society, यानी लिंग स्कूल और समाज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चलिए डिस्कस कर लेते हैं। और मैं आपको एक चीज़ और बता देती हूँ दोस्तों, creating an Inclusive school का मैं आप लोगों का डायरेक्ट मैराथन क्लासेस लेकर भी आऊँगी, जिनमें आप लोगों के ये सारे टॉपिक जो मैंने पीछे बताए हैं, ये टॉपिक क्लियर करने के अलावा कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कौन-कौन से आए थे वो सब भी डिटेल में आपको डिस्क्राइब कर दूंगी। तो उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जैसे ही लेटेस्ट वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। जेंडर में आने वाला क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन आता है वो आपका आता है define gender and its culture perspective. ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछ लिया जाता है। दूसरा आता है what do you understand by gender, sex, sexuality, explain it detail, यानी आपको लिंग, लिंग कामुकता से आप क्या समझते हैं, आपको क्या करना है, विस्तार से समझाना है। थर्ड क्वेश्चन आता है आपका संरचनात्मक सिद्धांत और रचनात्मक सिद्धांत पे आपको चर्चा करनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरी है दोस्तों, आप लोगों को ये लॉन्ग में अगर नहीं दिखा तो आपको शॉर्ट क्वेश्चन में डायरेक्ट सिंगल थ्योरी भी पूछ लेता है और इनके डिफ्रेंशिएट भी कर लेता है, तो आप लोग इनकी थ्योरी अच्छे से डिस्क्राइब जरूर करके जाइएगा। फोर्थ आता है what are the reason of gender bias, यानी कि आपका लिंग भेद का कारण क्या है, इसको एक्सप्लेन करना है। उसके बाद आपको करंट पॉलिसी बतानी है किसकी, वुमेन एजुकेशन की इंडिया में। तो याद रखिएगा ये सारे क्वेश्चन आपके लॉन्ग क्वेश्चन में आने वाले क्वेश्चन है, बट ये आपके शॉर्ट में भी डायरेक्ट आ जाते हैं, तब आप इसका शॉर्ट में कर सकते हैं, बट आप लोग इसकी लॉन्ग की ही तैयारी करके जाइएगा। What do you understand by women empowerment, ये आपका वेरी शॉर्ट में पूछ लिया जाता है कि वुमेन एम्पावरमेंट से आप लोग क्या समझते हैं, ये आपकी डेफिनेशन आ जाती है। सेवन्थ में आपको बोला है explain gender bias, gender stereotyping and empowerment, यानी लिंग पूर्वाग्रह, लिंग स्टीरियोटाइपिंग और सशक्तिकरण की आपको व्याख्या करनी है, ये आपका क्वेश्चन आता है। एट्थ में आता है discuss the causes of gender discrimination in India, आपको कारण बताना है कि भारत में जेंडर डिस्क्रिमिनेशन होने का कारण क्या है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पेपर में आपको ये पाट्रियार्ची और मैट्रियार्ची का एक क्वेश्चन जरूर मिलेगा, जो कि या तो उसकी मीनिंग और डिफरेंशिएट करने को बोल देगा, लॉन्ग या तो शॉर्ट में आपको एक क्वेश्चन ये जरूर देखने को मिलेगा, इसको अच्छे से करके जाइएगा। टेंथ आता है आपका जेंडर इनइक्वालिटीज को कैसे रिमूव करना है, उसकी रेमेडी बतानी है आपको। इलेवेंथ है लैंगिक भेदभाव को परिभाषित करें, यानी जेंडर डिस्क्रिमिनेशन क्या होता है वो बताना है, और उसके बाद आप लोगों को बताना है कि उसको ख़त्म करने के उपाय भी आप लोगों को डिस्क्राइब करनी है। उसके बाद आपका आता है ट्वेल्थ की समानता, यानी इक्वालिटी और इक्विटी को आपको डेफिनेशन करके और इसका डिफरेंशिएट। ये वाला क्वेश्चन आपका सिर्फ इतना ही पूछा जाता है, इससे ज़्यादा नहीं पूछा जाता। या तो आप लोगों की इसकी मीनिंग पूछ ली जाएगी चाहे वेरी शॉर्ट में, बट ये आपको दिखेगा जरूर क्वेश्चन में और ये आपका डिफरेंशिएट भी जरूर आएगा। थर्टीन क्वेश्चन है what is change, explain the different type of change in detail, explain the role of a teacher as a agent of change. ये आप लोगों को बताना है कि आखिरकार परिवर्तन क्या है और उसके डिफरेंट डिफरेंट आपको टाइप्स बताने हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का हेडिंग जो ये है, जो आपका शॉर्ट क्वेश्चन में देखने को मिला था कि आपको बताना है role of teacher as agent of change, यानी कि शिक्षक की भूमिका बतानी है परिवर्तन के एजेंट के रूप में। तो आप लोग इस क्वेश्चन को अच्छे से हाईलाइट करके जाइएगा और अच्छे से तैयार करके जाइएगा। फोर्टीन्थ आएगा आपका discuss social norms movement in the context of gender equality का एक क्वेश्चन है, और ये भी आपका डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि स्कूल समाजीकरण का क्या है, एक एजेंट है, आपको इसको विस्तार से बताना है। पेपर में एक क्वेश्चन ऐसा आ ही जाता है कि आपको बीच का कोई भी एक टॉपिक उठा के दे देगा या एक लाइन दे देते हैं और उसको आपको डिस्क्राइब करना होता है।
उसके बाद आपका आता है डिफाइन कम्युनिटी और write the types and importance of community. आप लोगों के उसके प्रकार और महत्व बताने हैं और समुदाय और समाज के बीच का अंतर बताना है, यानी कम्युनिटी और सोसाइटी के बीच में आखिर का डिफरेंस क्या होता है। नेक्स्ट आपका आता है what is dowry system, describe it causes, bad effect और remedies to remove them. Dowry system का आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, शायद लास्ट ईयर से आप लोग देख भी सकते हैं, लास्ट टू ईयर में किसी एक क्वेश्चन में ये आया भी था। और इसी तरीके से लॉन्ग क्वेश्चन में आप लोगों को कॉजेज, बैड इफेक्ट क्या पड़ते हैं और रेमेडीज जरूर बताना है। तो आप लोग ऐसी चीज़ें जरूर करके जाइए कि वुमेन की एजुकेशन पहले के टाइम पे कैसी थी और अब कैसी है, या फिर डाउरी सिस्टम से लेके जितने भी आपके अलग-अलग तरीके के इन सबको अच्छे से रेमेडीज तक अच्छे से करके जाइएगा। नाइनटीन्थ क्वेश्चन जो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है जेंडर वाले में वो है explain the role of printed media and electronic media to stop violence. Violence के ऊपर एक क्वेश्चन जरूर आता है लॉन्ग क्वेश्चन में। और उसके बाद आपका आता है highlight the emergence of gender role from the culture point of view और मेंशन करना है कि जेंडर रोल कैसा है हमारे भारत में। नेक्स्ट आता है आपको hidden curriculum, most important question है। वैसे सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो आप लोग सारे क्वेश्चन करके जाइएगा जितने मैंने आपको इस वीडियो में आपको सब इंपॉर्टेंट बता रही हूँ। इसमें एक भी क्वेश्चन आप लोग नहीं छोड़ेंगे तो मैक्सिमम बता रही हूँ आप लोगों का, अगर चॉइस में भी आएगा तो भी आप लोगों को करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। आपको हिडन करिकुलम की डेफिनेशन बतानी है और आपको बताना है कि स्कूल में ये दृष्टि से आप क्या गतिविधि होती है इनसे हिडन करिकुलम से। उसके बाद आपको एक्सप्लेन करना है डिफरेंशियल थ्योरी और रिकंस्ट्रक्टिव थ्योरी। जैसे मैंने पीछे स्ट्रक्चरल थ्योरी का आपका डिफाइन किया था, तो ये, ये दो पीछे जो थ्योरी थी और ये दो, यानी टोटल चार थ्योरी आप लोग करके जाइएगा। इनमें से कोई दो या एक थ्योरी आपको एग्जाम में पेपर में जरूर देखने को मिलेगी। उसके बाद आपको सेक्सुअल हैरेसमेंट का टॉपिक करना है और लास्ट आता है कि the position of women in the media, यानी कि आपको बताना है कि मीडिया में महिलाओं की आखिरकार स्थिति क्या है, ये आपको क्वेश्चन में अच्छे से करके जाना है। तो यहाँ पे आपका जेंडर का टॉपिक ख़त्म होता है। तो ये आपके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक थे दोस्तों। अब हमारा जो थर्ड सब्जेक्ट आता है वो आता है knowledge language and Curriculum, यानी ज्ञान भाषा और पाठ्यक्रम। इसके भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। और पहला आपका आएगा what is knowledge, explain various form of knowledge. Long question के ही है, ये भी आता है कि आपको पूछ लिया जाता है कि ज्ञान क्या है और उसके विभिन्न विभिन्न रूप बताने हैं। Write short note of chronicle review on knowledge generation. इस वाले बुक में नॉलेज में आप लोगों का क्रॉनिकल रिव्यू का एक क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन में भी आता है और डायरेक्ट कभी-कभी ये लोग शॉर्ट में भी पूछ लेते हैं क्रॉनिकल रिव्यू और नॉलेज जनरेशन का ही हेडिंग डाल के। तो आप लोग इसके अच्छे से लॉन्ग क्वेश्चन की तैयारी करके जाइएगा। नेक्स्ट है आपका थर्ड वन है differentiate between logical based knowledge and myth based knowledge. इसका डिफरेंशिएट अंतर स्पष्ट करना है, ये शॉर्ट क्वेश्चन में आता है, लॉन्ग में नहीं आता दोस्तों, तो आप लोग इसे करके जाइएगा।
उसके बाद आपको डिफ्रेंशिएट के क्वेश्चन आ जाते हैं। यहाँ पे मैंने चारों लिख दिए हैं, इनमें से कुछ भी आ सकता है, आपका शॉर्ट में भी आ सकते हैं और या फिर वेरी शॉर्ट में आपको कोई भी दो डिफ्रेंशिएट करने को बोल सकता है। पहला है silent reading and loud reading, दूसरा इन्फॉर्मेशन एंड नॉलेज यानी सूचना और ज्ञान पे बताना है, उसके बाद बिलीव एंड ट्रूथ यानी विश्वास और सत्य पे, और लास्ट या तर्क और ज्ञान पे आपका डिफ्रेंशिएट आपको रेडी करके जाना है। इनमें से एक आपको डिफ्रेंशिएट या क्वेश्चन आपको डेफिनेशन भी आ जाएगी। नेक्स्ट आपका आता है व्हाट इज कंस्ट्रक्टिविज्म और also differentiate between traditional and constructivist classroom बताना है। उसके बाद आपका most important question, question number six है कि आपको बताना है कि शिक्षा के क्षेत्र में रूसो की क्या-क्या योगदान है, उस पर आपको चर्चा करनी है। नेक्स्ट आपका है कि आपका लॉन्ग क्वेश्चन में आया था ये लास्ट दो ईयर्स का पहले का पेपर आप देखेंगे कि आपको बताना था कि एजुकेशनल फिलोसफी महात्मा गांधी की क्या थी। तो मैं आपको बता देती हूँ, आपके बुक के अकॉर्डिंग एजुकेशनल की फिलोसफी जिस जिसने भी दी थी आप लोग सबकी करके जाइएगा। महात्मा गांधी, विवेकानंद जी, जॉन डीवी, इन सबने दी हुई है, तो उसके अकॉर्डिंग आप सबका करिएगा। इनमें से किसी एक की एजुकेशनल फिलोसफी आपको पेपर में दिखेगी, तो आप लोग अच्छे से सबका फिलोसफी करके जाइएगा। एट्थ आएगा आपका स्कीमा थ्योरी ऑफ रीडिंग, ये भी आपका आ जाता है लॉन्ग में भी और शॉर्ट में भी आ जाता है। नाइन्थ है discuss the strategies of effective reading, और लास्ट आपका टेंथ आता है educational thought of Froebel and Montessori regarding child centre education, यानी बच्चे केंद्रीय शिक्षा के बारे में फ्रोबेल और मोंटेसरी की शिक्षा के क्या विचार थे, ये आप लोगों को डिस्क्राइब करने हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन जो आपका knowledge language and Curriculum में आता है वो ये है कि आपको बताना है कि आप भाषा से क्या समझते हैं और उसकी नीड और इम्पोर्टेंस यानी कि उसकी ज़रूरत और महत्व बतानी है। उसके बाद आपको बताना है कि व्हाट इज़ राइटिंग स्किल यानी लेखन कौशल क्या है और how can children writing be analyse और बच्चों को लेखन का विश्लेषण कैसे किया जाता है, ये भी आपका क्वेश्चन आता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। उसके बाद नेक्स्ट है what do you understand by curriculum, explain the development of curriculum, ये भी एक टॉपिक नेक्स्ट आपका आता है। आपको हिल्दा डाबा का क्वेश्चन जरूर करिएगा दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट या वेरी इंपॉर्टेंट आप लोग एग्जाम के लिए कह सकते हैं। उसके बाद फिफ्टींथ आता है आपका what is language skill, explain in detail the types of reading skill. आपको बताना है कि आखिरकार भाषा कौशल क्या है और पढ़ने के कौशल के प्रकार में आपको विस्तार करनी है। यहाँ पे रीडिंग स्किल दे रखी है, यहाँ पे रीडिंग के अलावा आप लोग के बाकी तीन जो स्किल है वो भी डिस्क्राइब करने को बोल सकता है। तो आप लोग लैंग्वेज स्किल के सारे पार्ट अच्छे से करके जाइएगा, लॉन्ग नहीं तो शॉर्ट में आपको डायरेक्ट देखने को जरूर मिलेंगे। तो ये कुछ पंद्रह क्वेश्चन थे आपके knowledge language and Curriculum के, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हद तक बेनिफिशियल करेंगे दोस्तों। तो अभी भी आपके एग्जाम होने में ढाई मंथ रह गए हैं और ढाई मंथ के अंदर आपको क्या करना है कि आपको इन सब टॉपिक को अच्छे से क्लियर कर लेना है और अच्छे से इनके नोट्स रेडी कर लेने हैं, जिससे कि आपकी काफ़ी हद तक हेल्प हो जाएगी।
नेक्स्ट आता है आपका work Education Gandhi ji ki nai talim के ऊपर। इनके ऊपर आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि ये लास्ट ईयर ही आपका ऐड हुआ था, बट इसमें जो आप लोगों के मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि हर यूनिट वाइज के अकॉर्डिंग मैं आपको बता देती हूँ कि ये क्वेश्चन आपको इससे मिलता जुलता जरूर देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आप लोग करके जाइएगा। और लास्ट ईयर पहला क्वेश्चन आया भी यही था कि work Education से क्या मतलब है या क्या समझते हैं, उसके मेरिट, उसके demerit, need and importance of work education, उसके गुण, अवगुण, आवश्यकता और महत्व भी लिखने थे। तो क्या पता आपके इस बार लॉन्ग क्वेश्चन में ये क्वेश्चन अटैच होके आ जाए और इनमें से ही कोई दो चीज़ उसमें पूछ ली जाए। दूसरा आपका आता है write the principle and important factor of work education. आप लोगों को कार्य शिक्षा के सिद्धांत और महत्वपूर्ण कारक के बारे में लिखना है। थर्ड आपका आएगा कि what do you understand by work education, यानी कि आप लोग कार्य से क्या समझते हैं। Describe purpose, social, economic, pedagogical value and work and craft. ये आपके लॉन्ग क्वेश्चन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। work Education में इस क्वेश्चन को जरूर करके जाइएगा। फोर्थ आता है आपका describe the educational and philosophical ideas of Gandhi ji on education. Educational और फिलोसफिकल आइडिया किसका पूछा गया है? गांधी जी का पूछा गया है। आपके बुक में जॉन डीवी और विवेकानंद जी के और, और भी टॉपिक्स हैं, उनके सबके करके जाइएगा। इनमें से मैं आपको बता रही हूँ दोस्तों, एजुकेशनल की एक फिलोसफी जरूर पूछी जाएगी आप लोगों से। फिफ्थ है आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आप लोग Gandhi Ji ki nai talim से क्या समझते हैं और उनके आपको सिद्धांत बताने हैं। नेक्स्ट आता है six, what do you understand by experimental learning, यानी आप लोग एक्सपेरिमेंटल लर्निंग से क्या समझते हैं, उसकी मीनिंग और कॉन्सेप्ट कर लीजिएगा। और नई तालीम का आप लोग ये कर लेना कि शिक्षा सीखने की प्रक्रिया क्यों उसको मोस्ट इंपॉर्टेंट बनाता है, या उसको स्टेटमेंट को अच्छे से एक्सप्लेन करना है। और बेसिक एजुकेशन Gandhi Ji ki nai talim बतानी, ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकता है, राइट। नाइन्थ क्वेश्चन आपका है जो कि आपके एग्जाम में आ सकता है, एक्सपेरिमेंटल लर्निंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है और उसमें आप लोगों को कोल एक्सपेरिमेंटल लर्निंग साइकिल भी करनी है। ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन आराम से बन सकता है, शॉर्ट में क्या पता डायरेक्ट ये लोग आप लोगों को एक्सपेरिमेंट लर्निंग की साइकिल पूछ ले, बट ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोगों का Gandhi Ji ki nai talim में। What do you mean by Rabindranath Tagore model, John Dewey, Nai Talim. या तो आप लोग इसमें बता सकते हैं, इसमें दोनों मिक्सअप क्वेश्चन है, रविन्द्रनाथ टैगोर के मॉडल और जॉन डीवी दोनों को आपको इसमें उनके मॉडल से क्या मतलब है, क्या समझते हैं, वो सब बताना है। उसके बाद आपको कंस्ट्रक्टिविज्म के बारे में उसमें आपको मीनिंग, फैक्टर, लिमिटेशन और एलिमेंट कर लीजिएगा। और community engagement most important question है आप लोगों का, और ये अभी आपको डायरेक्ट देखने को मिल सकता है। लास्ट ईयर ये क्वेश्चन आया भी था, क्या पता लॉन्ग क्वेश्चन में इस बार भी आप लोगों को एडिशनल में मिल ही जाए कि आपको रिलेशन बताना है किसका, समाज, परिवार और समुदाय के साथ स्कूल का संबंध लिखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, या फिर आपको शॉर्ट क्वेश्चन में डायरेक्ट लास्ट भी यानी कि स्कूल विद सोसाइटी, फैमिली और कम्युनिटी का डायरेक्ट रिलेशन पूछ ले।
थर्टींथ आपका जो शॉर्ट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आ सकता है Gandhi Ji ki nai talim में, वो ये तीनों हैं, लोकल प्रोडक्शन, वाटर हार्वेस्टिंग और वेस्ट मैनेजमेंट, यानी कि अपशिष्ट प्रबंधन, जल संचयन और स्थानीय उत्पादन। ये तीन टॉपिक आपके शॉर्ट क्वेश्चन के लिए हैं। तो ये कुछ आपके पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि आपके एग्जाम में आप लोगों को काफ़ी हद तक पूरा का पूरा सिलेबस कवर अप करा सकता है दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं assessment for learning के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपका सिलेबस रिड्यूस हुआ है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट बता देती हूँ। तो सबसे पहले आपका अधिगम आकलन में पहला प्रश्न जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों वो है आपका what do you mean by measurement and evaluation, write the differentiate between measurement and evaluation. ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाता है और आपका यूनिट वाइज का पहला टॉपिक है। या तो आपको फॉर्मेटिव, समेटिव या तो आपको मेजरमेंट इवैल्यूएशन का क्वेश्चन डायरेक्ट मिलेगा आपके एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन में। तो आप लोग करके जाइएगा कि आप लोग मूल्यांकन और मापन से क्या समझते हैं। दूसरा है what do you mean by formative and summative evaluation और उसका डिफरेंशिएट भी आप लोग कर लीजिएगा। उसके बाद एजुकेशनल मेजरमेंट आपकी परिभाषा लिखनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फिफ्थ क्वेश्चन आप लोग का ब्लूप्रिंट लॉन्ग क्वेश्चन में आने वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है अचीवमेंट टेस्ट, यानी कि आपको किसी भी एक सब्जेक्ट पे अचीवमेंट टेस्ट को कंस्ट्रक्ट करना है और ब्लूप्रिंट आइटम एनालाइज करनी है, राइट। इसमें से सिक्स्थ जो आपका आता है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है write the meaning definition principle of achievement test. Achievement test का आप लोग डेफिनेशन, मीनिंग और प्रिंसिपल करके जाइएगा दोस्तों, क्योंकि आप लोगों को इस क्वेश्चन के साथ भी आगे ब्लूप्रिंट करने को बोल देता है। सेवन्थ आपका आता है what do you mean by quantitative और क्वालिटेटिव टूल्स। ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन में पूछे जाने वाला प्रश्न है और आपको लॉन्ग में भी पूछ सकता है कि आपको मीन करने वाला यहाँ पे डिफरेंशिएट पूछ ले तो ये आपका बारह नंबर का क्वेश्चन इजीली बन जाएगा। एट्थ आपको पूछा जाता है कि what do you mean by data and its type, यानी कि आप लोग डाटा से और उसके प्रकार से क्या बात समझते हैं और explain the meaning of mean mode median. Mean mode median का लॉन्ग क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में ज़रूर मिलेगा। उसमें से आपको ये भी हो सकता है कि आप लोग को उसके डाटा और डायरेक्ट टाइप्स पूछ ले जिसमें आप लोग मीन मोड मीडियन के बारे में डिस्क्राइब करेंगे और दूसरी तरफ और में यानी इंटरनल चॉइस में आप लोगों को मीन मोड मीडियन का एक सम जरूर मिलेगा। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सबसे ज़्यादा आपके सम पूछे जाते हैं वो आएगा मीन का। तो आप लोग मीन मोड मीडियन के अच्छे से उसके सम और उसके फॉर्मूले को अच्छे से कर लीजिएगा। और अगर मीन मोड मीडियन की आप लोगों को वीडियो चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं, मैं जल्द से जल्द इसका एक सिंगल वीडियो लेके आ जाऊंगी जिसमें आपका ये लॉन्ग क्वेश्चन के अच्छे से तैयारी हो जाएगी। नाइन्थ आता है आप लोगों का describe the measure of central tendency with example. Tenth आपको वैलिडिटी बतानी है क्या होती है और उस अलग-अलग आपको क्या करना है विभिन्न प्रकार की वैलिडिटी बतानी है।
आगे देख लेते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन जो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्टैंडर्डाइज टेस्ट और उसकी डिटेल के बारे में करना है। ये टॉपिक कर लीजिएगा आप लोग assessment for learning में। शॉर्ट क्वेश्चन में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है। ऑब्जेक्टिव, रिलायबिलिटी, नॉर्म्स, वैलिडिटी, ये सारे आपके शॉर्ट और वेरी शॉर्ट में पूछे जाते हैं। उसके बाद आता है differentiate between assessment for learning और असेसमेंट ऑफ लर्निंग। ये भी आप लोगों का लॉन्ग क्वेश्चन में बनता है और कभी-कभी आपको इसके दो डिफरेंशिएट या फिर आपको चार डिफरेंशिएट बोल देगा तो शॉर्ट और वेरी शॉर्ट भी बन जाएगा, बट आपको इसको लॉन्ग के हिसाब से प्रिपरेशन करनी है। फोर्टीन जो कि आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है किसके लिए, शॉर्ट के लिए। तो शॉर्ट क्वेश्चन के लिए जो पहला क्वेश्चन आता है वो है ओपन बुक एग्जामिनेशन। ये आपको करना है, ग्रेडिंग सिस्टम करना है, सीजीपीए यानी cumulative grade point average, CBCS करना है, रैंक, परसेंटाइल, क्वार्टाइल डेविएशन। ये सारे क्वेश्चन आप लोगों के इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो कि आपको करके जाने एग्जाम में। तो ये कुछ आप लोगों के पंद्रह टॉपिक थे किसके, assessment for learning के। सबसे ज़्यादा आप लोगों का सिलेबस assessment for learning में है, बट आप कह भी सकते हैं कि आप लोगों के टॉपिक्स उसमें बहुत कम है कि आप लोगों को उसके अंदर काफ़ी हद तक पढ़ना है। तो दोस्तों आप लोग मीन, मोड, मीडियन करने के अलावा आप लोग क्या कहते हैं, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पहला जो आपका क्वेश्चन था जो मैंने आपको डिस्क्राइब भी किया था, सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, वो आता है मेजरमेंट और इवैल्यूएशन। ये सब आपको क्वेश्चन किस में मिलेंगे, लॉन्ग क्वेश्चन में देखने को जरूर मिलेंगे। चलिए हम लोग ENVIRONMENTAL education डिस्कस कर लेते हैं। तो ENVIRONMENTAL education के सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और इससे पहले मैं आपको और बता देती हूँ दोस्तों, जो मेरे चैनल पे न्यू है उसके लिए मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ कि ENVIRONMENTAL education के मैंने यहाँ पे लेक्चर स्टार्ट किए थे और मैं सात लेक्चर कंप्लीट कर चुकी हूँ। उसमें मैंने यूनिट वन, टू, थ्री और फोर्थ के कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट आपके डिस्कस कर दिए हैं। तो अगर चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे कि EVs की प्लेलिस्ट अब जल्द से जल्द आपकी रेडी होने वाली है और EVs का पूरा कोर्स आपका उसी में से ही आएगा और काफ़ी हद तक आपको उस वीडियो में हेल्प भी हो जाएगी। तो चलिए हम लोग पर्यावरण शिक्षा के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला आपका define environment, explain various component of environment and also describe the types, characteristics and scope of environment. मैंने एनवायरनमेंट का ये सारे का सारी चीज़ अपने उस वीडियो में, यानी कि ENVIRONMENTAL education की प्लेलिस्ट क्लास फर्स्ट में मैंने एनवायरनमेंट से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सबका सब टॉपिक क्लियर कर दिया है। तो आप लोग एनवायरनमेंट में आप उसकी मीनिंग करके जाइएगा, बायोटिक अबायोटिक कंपोनेंट करके जाइएगा। उसके बाद आप लोग करके जाएंगे यहाँ पे वेरियस टीचिंग स्ट्रेटजी किसकी, इन्वायरमेंटल अवेयरनेस एक टॉपिक आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इकोसिस्टम से क्या समझते हैं और उसके कंपोनेंट और फीचर करके जाइएगा, और इकोसिस्टम के आपके फंक्शन और कंपोनेंट एग्जाम में जरूर आते हैं। तो फंक्शन अभी मैंने अपनी वीडियो पे नहीं डाला है दोस्तों, तो मैं वीडियो जैसे ही आप लोगों की ENVIRONMENTAL education की प्लेलिस्ट खत्म हो जाएगी, यानी कि पूरा कोर्स खत्म हो जाएगा, तो आखिरी में एक वीडियो बनाऊंगी जो कुछ आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और आपके कंटेंट में नहीं था, तो मैं उसे इंक्लूड करके पूरा बना दूंगी। तो आप लोग EVs के सिलेबस की तो बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए।
सिक्स्थ आपका यहाँ पे पूछा जाता है कि इन्वायरमेंटल अवेयरनेस के फीचर बताने हैं, उसके बाद इकोसिस्टम किसके द्वारा गढ़ा गया या क्वाइन किया गया, फूड चेन और फूड वेब के बारे में बताना उनकी फूड चेन में, यहाँ पे हिंदी वाले स्टूडेंट देख सकते हैं। उसके बाद नाइन्थ क्वेश्चन आपका डिफॉरेस्टेशन के बारे में आप लोगों को डिस्क्राइब करना है, उसके कॉजेज और उसके इफेक्ट के बारे में, एनर्जी और सोर्सेज ऑफ एनर्जी, ये सारे सब लॉन्ग क्वेश्चन में आने वाले हैं। एनर्जी वाला क्वेश्चन आप लोगों के शॉर्ट में, वेरी शॉर्ट में सिर्फ डेफिनेशन या फिर सिर्फ उसके सोर्सेज पूछे जा सकते हैं। इलेवेंथ आपका लॉन्ग क्वेश्चन में आने वाला है कि फॉरेस्ट रिसोर्सेज क्या होते हैं, उसके नीड ऑफ फूड कंजर्वेशन बताने हैं और also write the remedies of forest resources. तो ये वाला टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि मैंने अपने EVs की प्लेलिस्ट में सबके सब डिस्क्राइब कर दिए हैं। उसके बाद आपका आएगा what do you mean by water resources, आप बताना है कि वाटर रिसोर्सेज के आप क्या समझते हैं, रिन्यूएबल नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज बताने हैं और कोई दो आपको रिन्यूएबल सोर्सेज की ऊर्जा के क्या बताने हैं, दो रिन्यूएबल सोर्सेज बताने हैं। फोर्टीन आपका explain importance of forest resources, यानी फॉरेस्ट रिसोर्सेज का जब टॉपिक करेंगे तो उसका इंपॉर्टेंस भी डिस्क्राइब करना है, ग्राउंड वाटर डिस्क्राइब करना है, फॉरेस्ट रिसोर्सेज के एडवांटेज डिसएडवांटेज बता देने हैं आप लोगों को। उसके बाद आप लोगों को आता है बायोडाइवर्सिटी, जो कि आपके यूनिट थ्री से शुरू हो जाता है। यहाँ पे इसमें आपका मीनिंग और डेफिनेशन करके जाना है और इसका कारण क्या है। उसके बाद आपको एनवायरमेंटल कंजर्वेशन के बारे में डिस्क्राइब करना है और explain the role of school of, ये आपका प्रीवियस ईयर में पूछा भी गया था, most important question long question में आया था। उसके बाद आपको significance of conservation of biodiversity, आपको बताना है बायोडाइवर्सिटी के सिग्निफिकेंस। अब यहाँ पे आपकी शुरू होती है यूनिट फोर, जो कि आपका आता है पॉल्यूशन, यानी कि आपको बताना है कि प्रदूषण की परिभाषा क्या है और उसके कितने प्रकार होते हैं। ये आपका क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन में ऐसे ही पूछ लिया गया था लास्ट टू ईयर के। आप लोग अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखेंगे तब इसमें आप लोगों को सबसे ईजी है कि आप लोग को सारे के सारे पॉल्यूशन के टाइप के नाम लिखने के बाद उनको थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर देना है। उसके बाद आपको सिंगल क्वेश्चन पूछा जाता है, जो लॉन्ग क्वेश्चन में आता है वो आता है एयर पॉल्यूशन से आप क्या समझते हैं, उसके सोर्सेज, उसके कॉज, इफेक्ट और रेमेडीज। तो दोस्तों याद रखिएगा, जब भी, भी आप कोई भी पॉल्यूशन का टाइप करेंगे, सिंगल लॉन्ग क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो आप लोग पॉल्यूशन के जितने भी टाइप करके जाएंगे उन सबके सोर्सेज, कॉजेज और आप उसके इफेक्ट और रेमेडीज जरूर करके जाइएगा। ये सारी चीज़ें ही आप लोग को पॉल्यूशन में पूछी जाती है। और कैसे how to control and prevent to air pollution, water pollution, noise pollution, soil pollution, thermal pollution, ये सारे पॉल्यूशन आएंगे तो भी आपकी रेमेडीज में इंक्लूड हो जाएगी। तो 22 क्वेश्चन में भी सेम है, आपको वाटर पॉल्यूशन के बारे में, फिर थर्मल पॉल्यूशन और सॉइल पॉल्यूशन, साउंड पॉल्यूशन, यानी साउंड पॉल्यूशन आपका नॉइज पॉल्यूशन में इंक्लूड हो जाता है, नाम ये लोग थोड़ा सा चेंज भी कर देते हैं।
तो आप लोग टॉपिक को अच्छे से देख लीजिएगा। उसके बाद आपका आता है discuss the meaning, causes and effect of green house effect. Green house effect भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। उसके बाद आपको ये आता है वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में आपको एक कारण बताना है कि ग्रीन हाउस इफेक्ट का मेन कौन सी गैस जो सबसे ज़्यादा इफेक्ट करती है। 27 में आपका एसिड रेन एक्सप्लेन करना है, उसके causes, effect of problem and impact of acid rain. ये सारे टॉपिक्स मैं ऑलरेडी अपने चैनल पे EVs की प्लेलिस्ट में डिस्कस कर चुकी हूँ। उसके बाद आपका आता है ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है और क्लाइमेट चेंज आपको डिस्क्राइब करना है। और ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन है जो कि आपको बोला जाएगा कि इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन को कैसे कंट्रोल करते हैं, उसको आपको डिस्क्राइब करना है। लॉन्ग क्वेश्चन में आपका पूछे जाने वाला प्रश्न है ये। थर्टी भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसे अच्छे से कर लीजिएगा। थर्टी वन आपका आएगा कि आपको बताना है इन्वायरमेंटल हैजार्ड और डिजास्टर क्या होता है। डिजास्टर में आपके बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, फ्लड आ जाएगा, अर्थक्वेक आ जाएगा, साइक्लोन आ जाता है, लैंडस्लाइड जो कि आपका अर्थक्वेक से इंक्लूड हो जाता है, या फिर आप लोगों का साइक्लोन हो जाएगा, और ये सब आपका किस में आ जाएगा, आपके नेचुरल डिजास्टर में। शॉर्ट नोट में आपका सिंगल भी पूछा जाता है कि इन सब के कॉजेज, एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस पूछे जाते हैं पेपर में, अर्थक्वेक, फ्लड और ओजोन होल। खासकर ओजोन होल का तो आप करके जाइएगा कि आखिरकार ये किस वजह से होता है और इसके फ़ायदे और नुकसान बताने हैं। इन तीनों का ही आप लोगों को फ़ायदे नुकसान बताने हैं। थर्टी थ्री क्वेश्चन आपका है कि वाटर कंजर्वेशन क्या होता है और उसका आपके मेथड लिखने हैं। और जो लास्ट क्वेश्चन है आज की वीडियो का दोस्तों, ये लास्ट आप लोगों के प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है जिसमें आपको पूछा गया था कि पानी का आपको मेन स्रोत बताना है, उसके कारण बताना है कि क्यों उसकी कमी बढ़ती जा रही है और आपको सजेशन भी देने हैं, यानी कि आप लोग प्रॉपर यूज़ कैसे कर लेते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की छोटी सी वीडियो जो कि आई होप छोटी नहीं थी, बड़ी हो गई, बट काफ़ी हद तक आपको बेनिफिशियल करेगी। पीडीएफ आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगी Riddhi Official Zone पे, तो वहाँ से आप लोग कनेक्ट कर लीजिएगा। और आप लोग मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आज की छोटी सी वीडियो बस इतनी ही है दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो पे मिलती हूँ। Thank you for watching.